Hey guys, welcome back my channel. Today I am going to show you yellow splash makeup. Friends, इस तरह की मेकअप आप हल्दी सेरेमनी में भी कर सकते हो। ये समर लुक है एंड स्टार्ट uh, करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है स्किन केयर के लिए vitamin C and E serum जो कि गुड वाइब्स से है। फ्रेंड्स, अपने स्किन केयर को कभी भी नेगलेक्ट मत कीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया हुआ है जेल बेस्ड प्राइमर जो कि लोटस से है और ये हमारे फेस के पोर्स को मिनिमाइज़ करके हमारे मेकअप को एक स्मूथ टच देता है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही ज़रूरी है। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ लोटस की ही प्रोडक्ट जो कि हमने यहाँ फाउंडेशन की जगह पे ये ऑल इन वन फाउंडेशन है फ्रेंड्स, जो है express glow ten in one insta glow foundation, ये लोटस से है फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में मैं इसी के साथ मेकअप करूँगी फ्रेंड्स। अगर आप बाहर जाना चाहते हो या कहीं मार्केट जाना चाहते हो, बर्थडे पार्टी हो या किसी भी तरह की पार्टी हो और आपके पास समय नहीं है, तो आप इसका यूज़ ईजिली कर डायरेक्ट अपने फेस वॉश से फेस वॉश किया, मॉइस्चराइज़र लगाए या ना लगाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप डायरेक्ट इसका यूज़ कर सकते हो। इसमें सारी चीज़ अवेलेबल है। नेक्स्ट हम कंसील कर लेंगे अपने कंसीलिंग एरिया को जो कि हमारे डार्क सर्कल एरिया है एंड बहुत सारी ऐसी जगह होती है हमारे फेस में जहां हमें कंसील करने की ज़रूरत होती है, तो उसे हम अच्छे से कंसील कर लेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि अगर कंसील नहीं हुआ तो मेकअप बहुत ही गंदा सा लगेगा और ये हमें बिल्कुल नहीं करना है। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे अपने मेकअप बेस को सेट करने के लिए बेला वोस्ट का आ, हमने यहाँ कॉम्पैक्ट लिया है। मेकअप मेकअप बेस को सेट करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि मेकअप बेस जब सेट नहीं होता है तो बहुत ही गंदा सा लगता है। मेकअप बेस सेट होने के बाद एक अलग सी चमक आती है हमारे चेहरे में, तो इसका यूज़ बिल्कुल करें आप। एंड uh, मैंने जो यहाँ फाउंडेशन लगाया है, इसके बाद अगर आप किसी भी तरह का कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ तो उसका जो ग्लो होता है फ्रेंड्स वो डबल हो जाता है। मैं यहाँ इन सिर्फ दो आई शेडो से अपने yellowish plus eye makeup करूँगी फ्रेंड्स। आपको सिर्फ दो ही आई शेडो लगाने हैं और क्रीज़ के लिए हमें थोड़ा सा डार्क आई शेडो लगाने हैं जो कि ये वाली है। एंड क्रीज़ को हम कलर देंगे और बाकी में हम येलो का ही टच करेंगे। ये yellow splash eye makeup tutorial है फ्रेंड्स। सो आईलाइनर हम थोड़ा सा you know इसके स्ट्रोक को हम थोड़ा बड़ा ही रखेंगे जो कि अभी ट्रेंड ही है। सो, इस तरह के मेकअप में ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, प्रिटी लगता है फ्रेंड्स। तो आप इसका मेकअप you know ये समर लुक मेकअप भी है तो ये बहुत ही हल्का है, आप दिन में भी कर सकते हो, रात की पार्टी में भी कर सकते हो, हल्दी सेरेमनी, संगीत सेरेमनी, आप उसमें भी इसे ट्राई कर सकते हो इस मेकअप को। सो, अब अपने आईब्रोज़ को कलर देने का काम स्टार्ट कर दिया है मैंने। सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है ब्लैक कलर की पेंसिल जो कि आईब्रो पेंसिल है। एंड नेक्स्ट हमने यहाँ हुडा ब्यूटी की ब्राउन कलर से मैं इसे नेचुरल लुक दे रही हूँ फ्रेंड्स। सो ये मेरा आईब्रो भी है जो है कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स। इसे मैं अपने एक सही शेप में दे देती हूँ। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर अपने फेस को कंट्रोल करूँगी। कंट्रोल करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि हमारा चेहरा जो है पतला दिखे। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि जिनकी जॉ लाइन जो है वो बहुत ज़्यादा चौड़ी है तो उन्हें कंटूरिंग का जो you know quantity लेना है वो थोड़ा ज़्यादा है, यानी कि डीप कंटूर करना है फ्रेंड्स। एंड आप अगर आपके पास नोज़ के पास अगर आपको कंटूर को you know blend करना है तो आप ब्यूटी ब्लेंडर से कभी ना करें, आप अपनी फिंगर से ही करें। और अगर आपके पास ओवल ब्रश है तो फिर वो बहुत ही अच्छी बात है, आप ओवल ब्रश से ही इसे कंटूर को you know blend कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे से निखर के आती हैं। तो कंटूरिंग को मिक्स करना, मैच you know blend करना is so important, और सही वे में ब्लेंड करना है वो तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे फेस की खूबसूरती के लिए। एंड then मैं यहाँ पर ब्लश लगा रही हूँ friends. You know yellow splash makeup है तो मैं बहुत ही लाइट वाला यूज़ कर रही हूँ, जैसा कि आपने देखा भी। तो इस तरह की देखने से वो और भी लाइट लगेगी। एंड yellow splash makeup जो कि आइज़ है तो उसमें ये काफ़ी अच्छे से मैच करेगी। अब मैं यहाँ मैक की पाउडर हाइलाइटर गोल्डन कलर की लूँगी, जिससे मैं अपने अंडर ब्राउज़ को हाईलाइट करूँगी फ्रेंड्स, अपने नोज़ को करूँगी, अपने इनर आई कॉर्नर को करूँगी, अपने चिक बोन्स को करूँगी। यानी ये फुल ऑफ पैकेज है। तो ये गोल्डन हाइलाइटर पाउडर जो है ये इस मेकअप के लिए बहुत ही काम की चीज़ है। वो एक पाउडर से हमें कितने सारे आ, काम हो जा रहे हैं। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप प्लीज़ इसे अपने वैनिटी में ज़रूर रखें, ये बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है। फ्रेंड्स, आप कहीं बाहर जा रहे हो तो अगर किसी पार्टी में जा रहे हो तो आप इसमें काजल का यूज़ अगर आपकी मर्ज़ी हो तो आप कर सकते हो। एंड अगर हल्दी सेरेमनी हो, mehndi ceremony हो, sangeet ceremony हो तो आप इसका यूज़ you know काजल का भी आप यूज़ कर सकते हो अगर आपकी मर्ज़ी हो तो। बट मैं यही रेकमेंड करूँगी कि इसमें काजल का यूज़ बिल्कुल ना करें। लेकिन हाँ, अगर आपकी आ, हल्दी हो रही हो तो ये मेकअप ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। I hope कि आपको अच्छा लगेगा। एंड then मैं अपनी आईलिड पर भी इस पाउडर का यूज़ कर रही हूँ, पाउडर हाइलाइटर का। अब मैंने यहाँ लिया हुआ है हुडा ब्यूटी की मैट लिक्विड लिपस्टिक जो कि ब्राउन कलर की है फ्रेंड्स, बहुत डार्क नहीं है ये। एंड then मैं डेजलर अटर्ना की मस्कारा यूज़ कर रही हूँ जो कि एंड में करती हूँ। And then my final look is here friends. अगर आप लोगों को मेरी ये मेकअप tutorial पसंद आए, yellow splash makeup tutorial पसंद आए तो प्लीज़ Like कीजिए एंड Subscribe कर दीजिए अगर आप न्यू हो तो। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए good bye, be happy and be healthy my friends.